बड़ी ख़बर आ रहे हैं नीट मावले को लेकर उसका रूख कर लेते हैं सियासत इस पूरे मावले पर गर्मा गई है और जेडी कॉंग्रेस समेथ विपक्ष ने नीट परिक्षा को रद करने की मांग की है विपक्ष एक सुर्मे केंदर सरकार को खेर रहा है तो एक तरफ जहां पर यू की जाच चल रही है जाच एजनसिया जो काम कर रही है बियार के जो एडी जी है नई रसनाइन वो दिल्ली पहुंच चुके हैं लेकिन सियासत गर्मा चुकी है और विपक्ष रद करने की मांग कर रहा है सारे जो परिश्ठित परिख्षा है देश के वो सब मजाक बन कर रह गिया है अभी नेट यूजी सी परिख्षा को रद किया गिया है और नीट परिक्षा पर बवाल मचा हुआ है नीट परिक्षा पर इतने गंभीर सवाल उठ रहे हैं माननिय सर्वोच न्याले ने भी सवाल उठाए हैं और देश के माननिय सिक्षा मंत्री जी इस पर सफाई दे रहे हैं और बचाव कर रहे हैं ये गंभीर मामला है देश के छ चात्रों के भविस्य के साथ जो खिलवाल करने की जो कोसिस होती है और उसका दस परिनाम प्रतिवावान चात्रों को भोगना पड़ता है कि अंदर सरकार ने सम्मेक पैसला लिया है लेकिन हम यह भी अनुरोद करेंगे कि भविस्य में होने वाली परिक्षाओं में अगर इस सियासी तोर पर थमाम सवाल उठ रहे हैं हम सीदे रुक करते हैं अपने सहयोगी अब विशेक अब द्यायका विशेक नकल माफिया ने पूरे सिस्टम को ऐसा ही लाया कि अब सियासत में किसी को बचाओं की मुद्रा में आना पड़ रहा है और किसी को मौका मिल गया है बिकला अवदेश और खुद सरकार भी इसको लेकर के सरकार के भीतर भी गहन चिंतन चल रहा है परकाश जी जो बात कर रहे थे वो काफी हट तक सब्सक्राइब है कि सरकार इसी बात का इंतजार कर रही है कि कितने और सब्सेंशल इविडेंस उसके सामने आते हैं अभी और इसी लिए अभी तक कैंसिलेशन का फैसला नहीं लिया गया है जो बिहार की अधिकारी यहां पर आए हुए हैं उनके पैस का सबूत इसको दिखा जाएगा गोधरा से जो सबूत आए हैं सामने वो भी उस पर भी इंविस्टिकेशन चल रहा है और नेशनल मेडिकल कमीशन जो है उसके पास जो शिकायते आई हैं उन पर भी सरकार का पूरा ध्यान बना हुआ है तो चिंता अपने सयोगी दलों से भी है विपक शाक्रमन कर रहा है संसरत का सत्र शुरू होने वाला है और खुद जो इविडेंस सामने आ रहे हैं जिस ग्राउंड पर यूजी सी की प अगला कदम इसको रद्य करने का ही हो सकता है जैसे ही घड़ी का काटा दो पहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी डियूज आपको रखे आगे